आज आप सुनेंगे कार्तिक मास का चोथा अध्याय नारत जी ने कहा ऐसा कहकर भगवान विश्णू मचली का रूप धारन करके आकास से जल में गिरे उसमें विंद्याचल परवत पर तब कर रहे महर्शी कशप अपनी अंजली में जल लेकर खड़े थे भगवान उनकी अंजली में जा गिरे महर्शी कशप ने दया कर उसे अपने कमंडल में रख दिया मचली के थोड़ा बड़ा होने पर महर्शी कशप ने उसे कुवे में डाल दिया जब वह मचली कुवे में भी ना समा सकी तो उन्होंने उसे तालाब में डाल दिया जब वह तालाब में भी ना आ सकी तो उन्होंने उसे समुद्र में डाल दिया वह मचली वहां भी बढ़ने लगी फिर मतश्य रूपी भगवान विश्णू ने इस संखासुर का वद किया और संखासुर को हाथ में लेकर बद्रीवन में आ गए वहां संपून रिश्यो को बुला कर इस प्रकार आदेश दिया मुनिश्वरो तुम जल के भीतर बिखरे हुए वेद मंतरों को खोज करो और जितनी जल्दी हो सके उन्हें सागर के जल से बाहर निकालाओ तब तक मैं देवताओं के साथ प्रियाग में ठहरता हूँ तब उन तपोबल संपन महर्षियों ने यग और बीजो सहित संपून वेद मंतरों का उद्धार किया उनमें से जितने मंतर जिस रिशी ने उपलब्द किये वहीं उन मीज मंतरों का उस दिन से रिशी माना जानने लगा तदंतर सब रिशी एकत्र होकर प्रियाग में गए वहाँ उनोंने ब्रह्मा जी सहित भगवान विश्नों को उपलब्द हुए सभी वेद मंतर समर्पित कर दिये सब वेदों को पाकर ब्रह्मा जी बहुत परसन हुए उनोंने देवताओं और रिश्यों के साथ प्रियाग में अश्वमेग यग किया यग्य समाप्थ होने पर सब देवताओं ने भगवान से निवेदन किया देवादी देव जगनात इस स्थान प्रब्रह्मा जी ने खोए हुए वेदों को पुन्य प्राप्त किया है और हमने भी यहां आपके परसाथ से यग्य भाग पाएं है अत्य यह स्थान प्रित्वी पर सब से श्रेष्ट पुन्य की व्रिधी करने वाला एम भोग तथा मोक्ष परदान करने वाला हो साथी यह समय भी महा पुन्य में और ब्रह्म घाती आदी महा पापियों की भी शुद्धी करने वाला हो तता यह स्थान यहां दिये हुए दान को अक्षे बना देने वाला भी हो यह वर दीजिए भगवान विश्णु बोले देवताओं तुमने जो कहा है मुझे स्वेकार है मुझे इससे तुमारे इच्छा पून हो आज से यह स्थान ब्रह्म शित्र के नाम से परसित होगा शूर्य वंश में उत्पन राजा भखीरत यहां गंगा को ले आएंगे और वह यहां सूर्य कन्ना युमना से मिलेगी ब्रह्मा जी और तुम सब देवताओं मेरे साथ यहां निवास करो आज से यह तिर्थ राज के नाम से विख्यात होगा तिर्थ राज के दर्शन से ततकाल सब पाप नस्ठ हो जाएंगे जब सूर्य मकर राशी में स्थित होंगे उस समय यहां सनान करने वाले मनुश्यों के सब पापों का यह तिर्थ नाश करेगा यह काल भी मनुश्यों के लिए सदा माहान पुन्य फल देने वाला होगा माग में शूर्य के मकर रासे में स्थित होने पर यहां सनान करने से साल लोक्या आदि फल प्राप्त होंगे देवादी देव भगवान विश्णू देवताओं से ऐसा कहकर ब्रह्मा जी के साथ वहीं अंतरध्यान हो गए ततपस्चाच इंद्रादी देवता भी अपने अंश से प्रियाग में रहते हुए वहां से अंतरध्यान हो गए जो मनुश्यकार्तिक में तुलसी जी की जड़ के समेप सिरीहरी का पूजन करता है वह इस लोक में समपून बोंगों का उपभोग करके अंत में वैकूंट दाम को जाता है अगला अध्याय आप कल सुनेंगे